फिर मैं मौसी को कमरे में ले गया। इस बार तेल का एक प्याला भी ले गया था।
मेरा नाम विनय है। मैं अपनी मौसी के शहर गया था। दो महीने के लिए रुकने वाला था।
एक रात मेरी नींद खुली तो हल्की सी आवाज सुनी तो देखा मौसी अपने कमरे में बैठकर रो रही थी। मैं मौसी के पास गया और पूछा, क्या हुआ मौसी जी, आप इतनी रात को क्यों रो रही? रोते हुए बोली, मौसा जी आपके मेरे से प्यार नहीं करते, वो मुझे रात वाला प्यार नहीं देते हैं, मैं कब तक ऐसे रहूंगी। मेरी मौसी मौसा से खुश नहीं थी और कुछ दिन मौसा घर से बाहर कहीं गए हुए थे। जब मौसी मेरे से ऐसी बातें करने लगी तो मैंने भी मौसी को बोल दिया कि अगर आप कहें तो रात वाला मजा वह मैं आपको दे सकता हूँ, अगर आप बुरा ना माने तो। इस पर मौसी खुश हो गई और मुझे अपने गले से लगा लिया और देखते देखते हम दोनों एक हो गए। करीब दो बजे की हम दोनों कमरे में चले गए। एक घंटे तक घोड़ी बनाकर मस्ती की। मौसी थक गए बाद सोने चली गई। सुबह मौसी ने उठाया, हाथ में कॉफी लिए खड़ी थी। उन्होंने मुझे कॉफी दिया और कहा, विनय कल रात के लिए मैं माफी मांगती हूँ, मैं कल रात के बारे में किसी को नहीं बताऊंगी। मौसी ने कहा, तुम जल्दी से नहा लो, मैं नाश्ता बना देती हूँ, फिर तुम काम पर चले जाना। मैंने मौसी से कहा, आज मेरा काम की छुट्टी है। फिर मैं मौसी को कमरे में ले गया। इस बार तेल का एक प्याला भी ले गया था। साथ में मौसी को घोड़ी बनाकर उनकी कमर पर अच्छी मालिश कर दी और फिर से रात वाला काम कर दिया। मौसी ने कहा, तुम्हारे मौसा जी भी इतनी मालिश नहीं करते। मौसी भी अब मेरे से खुश रहने लगे। एक दिन मैंने मौसी से कहा, मौसा को छोड़ क्यों नहीं देती जब वह आपको रात वाला प्यार कभी कभी देते हैं? तो मौसी ने कहा, बेटा समाज और दुनिया के बारे में सोचना पड़ता है। फिर मैंने मौसी को समझाया, मौसी ऐसे तो जिंदगी नहीं चलेगी, आपको कोई। मौसी ने मुझे प्यार से समझाया, समाज के नज़र में तेरे मौसा मेरे पति हैं और रात को तुम मेरे पति हो। मैंने भी हाँ कर दिया। फिर मौसी को दो महीने तक प्यार करा। फिर मैं अपने घर आ गया। मौसी की याद आती थी, मैं फोन पर बात कर लेता था।